हेलो फ्रेंट्स आई इस प्राव्म्म को सॉल करते है क्वेशन क्या कहता है if 5416 star 6 is a perfect square then the digit at star is क्या कह रहा है कि अगर 5416 star 6 is a perfect square है तो जो digit star indicate करता है वो कौन सी होगी तो options दिये हुए है 9456 इन में से कौन सा option होगा जो star की जगह पे आएगा यह हमसे question में पूछ रहा है तो जैसा हम first 4 digit यह जो 4 digit को अगर हम लेते हैं इस side से first 4 digit को और हम यह देखते हैं कि 73 का जो square होता है वो कितना होता है 5329 होता है और उसी तरीके से 74 का जो square होता है वो होता है 5476 ठीक है तो हम यह तो जान पा रहे हैं कि यह जो square root होगा जिस भी value का वो 7373 और dash कुछ आएगा ना कि 74 dash कुछ आएगा मतलब इस वाले range 730 की range 730 से 740 के बीच के range का ही कोई होने वाला है तो ऐसे कौन से number है दो ही number ऐसे हैं जो last में 6 देते हैं तो एक होता है 734 और दूसरा होता है 736 734 होता है जो last में आपको क्या देगा 6 देगा और 736 भी जो है उसका भी square last में आपको क्या देगा 6 देगा ठीक है तो आप जब इसको देखेंगे 736 वाली value को देखेंगे तो यह exactly of question के हिसाब से fit बैठती है और यहां पे जो star की जगर जो value आती है वो आती है 9 it means 736 का जो square होता है वो क्या होता है 541696 यह होता है जबकि 734 का जो square होता है वो होता है 53875 यह जो place है यहां पे 5 आएगा वो यहां पे नहीं है और बाकी भी digit में difference है इसलिए जो सही answer है वो क्या है answer 1 9 जो होगा वो star की जगर पे आएगा झाल